intuitive WAYS को सब्सक्राइब करें, सफलता की सीढ़ी चढ़ें।
नमस्कार पेरेंट्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल intuitive WAYS में। आप इन चीज़ों को तो पहचान ही गए होंगे। ये हैं घड़ी, बीज, मछली और दीपक। पर क्या आप बता सकते हैं इन सभी के नामों में क्या चीज़ कॉमन है? चलिए हम आपकी मदद कर देते हैं। इन सभी नामों में बड़ी ई की मात्रा का प्रयोग हुआ है। तो आज हम आपको बताने वाले हैं क्लास वन के बच्चों को बड़ी ई की मात्रा कैसे सिखाएं और बच्चों का जो छोटी ई और बड़ी ई की मात्रा में कंफ्यूजन होता है उसे कैसे दूर करें। तो आइए शुरू करते हैं। अब मैं आपको बताने वाली हूँ तीन आसान स्टेप्स में आप अपने बच्चे को बड़ी ई की मात्रा कैसे सिखा सकते हैं। पहले स्टेप में आप बच्चे को देखकर मात्रा की पहचान करना सिखाएंगे। यह है बड़ी ई और यह है इसकी मात्रा। दूसरे स्टेप में आप बच्चे को मात्रा का उच्चारण करना सिखाएंगे। बड़ी ई की मात्रा जब व्यंजन के साथ आती है तब व्यंजन का उच्चारण लंबा और तेज होता है। जैसे क, क पर बड़ी ई की मात्रा, इसे पढ़ेंगे की। खा, खा पर बड़ी ई की मात्रा, इसको पढ़ेंगे खी। यहाँ आपको ध्यान रखना है बड़ी ई की मात्रा हमेशा व्यंजन के बाद लगाई जाती है। अभ्यास के लिए आप का से लेके हा तक के सभी वर्णों पर बड़ी ई की मात्रा लगाएं और बच्चे से पढ़वाएं। जब बच्चा मात्रा को देखकर पहचानना और उसका उच्चारण करना सीख जाए तब तीसरा स्टेप आता है। इस स्टेप में आप बच्चे को बड़ी ई की मात्रा के शब्द पढ़ना सिखाएंगे। तो अब हम सीखते हैं बड़ी ई की मात्रा के शब्द कैसे पढ़े जाते हैं। क, का पर बड़ी ई की मात्रा की, ल, की, ल, कील। ख, खा पर बड़ी की मात्रा खी, र, रा पर बड़े आ की मात्रा रा, खी, रा। म, क, ड़, ड़ा पर बड़ी की मात्रा ड़ी, म, क, ड़ी। ल, ड़, क, का पर बड़ी की मात्रा की, लड़, की। द, दा पर बड़ी की मात्रा दी, पा, पा पर बड़े आ की मात्रा पा, व, ल, ला पर बड़ी की मात्रा ली, दी, पा, व, ली, दीपावली। अब समय है खास सुझाव का। अक्सर बच्चे छोटी ई और बड़ी ई की मात्रा में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इस कंफ्यूजन को दूर करने का एक बहुत ही आसान तरीका है। आप बच्चे से वह शब्द ज़्यादा से ज़्यादा पढ़वाएं जिनमें ये दोनों मात्रा आती हों, जैसे सिपाही, खिलाड़ी, भिखारी, बिजली, गिलहरी, छिपकली। आपको एक बात का और ध्यान रखना है, मात्रा सिखाने में जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी। एक हफ्ते में एक ही मात्रा सिखानी है और उस मात्रा के ज़्यादा से ज़्यादा शब्द बच्चे से पढ़वाने हैं। एक बात का भी ख्याल रखिएगा कि बच्चा हर बार मात्रा का उच्चारण ठीक तरीके से करे। तो आज के video में आपने जाना बच्चों को बड़ी की मात्रा कैसे सिखाते हैं। हमारा अगला video है छोटी ऊ की मात्रा को लेकर। तो हमारे साथ बने रहने के लिए पेरेंट्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इस video को लाइक ज़रूर करें, बाकी पेरेंट्स के साथ शेयर करें और अपने सुझाव आप हमें कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताएं। आज के video में इतना ही, मिलते हैं अगले गुरुवार को।